सब्सक्राइब कीजिए Rajdhani educational group Pachkodiya YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी।
स्वागत है आपका एक एक बार फिर राजधानी के डिजिटल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आ, हमारे जो विशेष रूप से आपका जो syllabus है उस syllabus के आधार पर यदि हम बात करते हैं तो आपके एक टॉपिक दे रखी है राजस्थान की बोलियां एवं साहित्य। तो बोलियां क्या थी? बोलियों को मैंने आपके लास्ट क्लास में मैंने विशेष रूप से आपसे बात की। आज हम बात करेंगे राजस्थान के साहित्यों की। देखिए, साहित्य वैसे ये कहा जाता है कि जिसने अगर साहित्य ढंग से पढ़ लिया तो ये मान लो कि वो इतिहास का निचोड़ है भाई, है ना? क्योंकि साहित्यों के आधार पे ही तो हम इतिहास की बात करते हैं। जैसे इतिहास के जानने के दो स्रोत होते हैं भाई, एक तो अभिलेख और एक साहित्य, ये स्रोत होते हैं। आपके यदि मैं पाठ्यक्रम की बात करूं तो आप लोगों के अभिलेख है नहीं, आप लोगों को केवल साहित्य पढ़ने हैं भाई। तो पहले ये साहित्य क्या है थोड़ा सा आप एक बार मैं क्लियर कर दूं। देखो, मैं आपको जानकारी दूं यहाँ पर एक तो कि आपके विशेष रूप से साहित्यों की भाषा होती है भाई, साहित्यों की भाषा भाई। इन साहित्यों की भाषा की यदि आप बात करते हो तो जैसे हम बात करते हैं जैसे राजस्थानी भाषा भाई, राजस्थानी भाषा, इस राजस्थानी भाषा में एक होती है शैली भाई, राजस्थानी भाषा की शैली होती है भाई। इस शैली में एक तो होती है डिंगल भाई, डिंगल, एक होती है पिंगल। समझिएगा, कई बार साहित्यों की शैली हमसे पूछ, आपके विशेष रूप से आपके पश्चिमी राजस्थान के साहित्य होते हैं भाई, ये आपके पूर्वी राजस्थान के साहित्य होते हैं भाई, ठीक है ना। अगर एक वैसे हम बात कर लेते हैं तो ये विशेष रूप से चल जाएगा कहां पर, मारवाड़ में भाई, है ना। और ये विशेष रूप से चल जाएगा कहां पर, ढूंढाड़ में भाई, ठीक है। ये हमेशा आपके पद्य में रहेंगे भाई, है ना, पद्य में, और ये हमेशा आपके गद्य में रहेंगे भाई। जैसे वेली कृष्ण रुक्मणी री वचनिका इधर आ जाएगी, जैसे दादू दयाल री वाणी वो इधर आ जाएगा। तो एक तो ये ध्यान रखो। फिर विशेष रूप से यदि हम यहां पर बात करते हैं तो जैसे राजस्थानी भाषा के साहित्य हैं, तो इस राजस्थानी भाषा के साहित्यों में एक तो होते हैं रासो भाई, ठीक है ना, एक होती है वात भाई, एक होती है ख्यात, ठीक है ना। एक तो होता है रासो, एक होता है व्यात, एक होती है ख्यात, एक होती है आपके वचनिका भाई।
ये कुछ साहित्यों में आपके लिखे हुआ जाएंगे भाई, जैसे नैणसी ख्यात है ना, हमीर रासो, ये कुछ आपके विशेष रूप से लिख करके आते हैं। तो यदि आप इनकी बात करते हो तो मैं यही क्लियर कर दूं, रासो है ये एक प्रकार की जीवनी है भाई, ठीक है ना भाई। वात है ये एक प्रकार की कहानियां होती है भाई। ख्यात है ये एक प्रकार की वंशावलियां होती है भाई। वचनिका होती है ये एक प्रकार के आपके सिद्धांत होते हैं भाई। इस प्रकार से ये आपके राजस्थानी भाषा से जुड़े हुए विशेष रूप से साहित्य के मैंने अलग-अलग पार्ट कर दिए और ये विशेष रूप से आपके शैलियां होती है। इसके अलावा मैं आप लोगों को कुछ ऐसे साहित्य बता दूंगा, जैसे विशेष रूप से एक तो हो गए कोई आपके संस्कृत भाषा के हो गए भाई, ठीक है ना भाई, एक तो आपके हो गए संस्कृत भाषा के, एक हो गए आपके फारसी भाषा के भाई, है ना, अरबी फारसी जो भी है। तो इस प्रकार से राजस्थानी साहित्य को यदि आपको कवर करना है तो ये इसलिए बता रहा हूं कि कई बार एग्जाम में है ना जो भाषा भी पूछ लेते हैं इन साहित्यों की, तो एक तो विशेष रूप से आप इसको ध्यान रखो, है ना। और बाकी एक वैसे ही मैं क्लियर करूँ आप लोगों को कि यदि मैंने पहले भी बताया होगा, यदि कहीं पे भी आ जाए ना प्रशस्ति, तो ये उस राजा की क्या होती है भाई, प्रशंसा होती है, ध्यान रखना भाई, है ना। प्रशस्ति यानी प्रशंसा, है ना। आप लोग इसको एक बार देख सकते हैं भाई क्या क्या स्थिति है, ये मैंने आपको क्या बताया भाई, ठीक है भाई। हाँ जी, अब इनको अपन नंबर से बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा, इनका अपन डिटेल भी निकालेंगे, ठीक है। ये सब राजस्थानी भाषा के साहित्य भाई, है ना, ध्यान रखिएगा, ये सब राजस्थानी भाषा के साहित्य हैं, ये राजस्थानी साहित्यकार है विशेष रूप से, जैसे पृथ्वीराज रासो भाई, क्लियर है ना, वीसल देव रासो भाई, ठीक, हमीर रासो भाई, ठीक, हमीर रासो सारंगधर भाई, है ना, ये चार को ले लेता हूं भाई, है ना। क्या लिया अपन ने, पृथ्वीराज रासो, बीसल देव रासो, हमीर रासो, हमीर रासो, एक और भाई, ठीक है ना। देखिएगा भाई, आप लोग समझिए, विशेष रूप से अपन ने चार साहित्य लिए हैं, जैसे एक तो आपके पृथ्वीराज रासो भाई, एक लिखा अपन ने जैसे हमीर रासो भाई, एक लिखा अपन ने वीसल देव रासो। एक बात तो क्लियर हो गई भाई, जो मैंने आप लोगों को बता रखा है, जिस प्रकार से आप लोगों ने समझा होगा, क्या लग गया भाई, रासो, ये जहां भी रासो है इसका मतलब ये क्या है भाई? जीवनीय हो गई भाई। और किसकी जीवनी हो गई? जो ये नाम लिख रखा होगा, यानी कि ये पृथ्वीराज की जीवनी है भाई, ये हमीर की जीवनी है भाई, ये बीसल देव की जीवनी है। वो अलग बात है कि हमारे लोगों को ये नहीं पता कि साहब बीसल देव कौन है, है ना, उसके लिए तो हमें पढ़ना पड़ेगा ना। लेकिन ये एक बात आपको क्लियर हो गई, ये रटना है भाई। अगर इसका लेखक चंद बरदाई है तो चंद बरदाई रहेगा भाई, अपन इसमें कुछ नहीं कर सकते, कोई समझाने की बात नहीं है, रटना पड़ेगा अपने को। हाँ, मैं ये जरूर बता सकता हूं कि चंद बरदाई कौन है और पृथ्वीराज चौहान जो थर्ड है वो कौन है। मैं जरूर, क्योंकि हमारा जो मकसद होता है ना क्लास का, एक्सप्लेन करना होता है, व्याख्या करना होता है, मैटर देना होता है, उसको आसान बनाया जाता है कि ताकि आप लोगों को इतना मैटर बताया जाए ताकि आप उस आधार पे उस प्रश्न का जवाब दे सके। लेकिन ये ध्यान आप भी को लगाना पड़ेगा कि भाई पृथ्वीराज रासो चंद बरदाई ने लिखा है तो लिखा ही है, इसमें अपन कुछ नहीं कर सकते भाई। हमीर रासो जैसा कि आप देख रहे थे, दो, दो राइटर निकाल रहे थे भाई उसके अंदर। एक तो नाम आता है भाई जोधराज भाई, और एक आता है कोई सारंगधर व्यास भाई, है ना, व्यास मत लगाओ, केवल सारंगधर भाई, ठीक है ना। वीसल देव आपके नर पति नाल है भाई। ये स्थिति आप लोगों के सामने भाई। एक एक की बात कर लेता हूं, ध्यान दीजिएगा आप लोग। देखो इतना तो क्लियर हो गया कि रासो साहित्य है और सब में संबंधित राजा की जीवनी है भाई, इतना तो हमें क्लियर हो गया भाई। अब जैसे पृथ्वी राज रासो भाई, पृथ्वीराज रासो, लेखक चंद बरदाई। सबसे पहले तो मैं आपको यहां पर यही क्वेश्चन क्लियर कर दूं कि आपके जो चंद्र बरदाई है भाई, इस चंद बरदाई का वास्तविक नाम क्या है भाई, वास्तविक नाम क्या है भाई? तो इसका वास्तविक नाम है पृथ्वी भट्ट भाई। चंद बरदाई का वास्तविक नाम क्या है भाई? पृथ्वी भट्ट। एक ये ध्यान रखो। फिर हम ये कहते हैं कि इस ग्रंथ को लिखते लिखते चंद बरदाई मर गया था भाई, यानी कि इस ग्रंथ को पूर्ण करने वाला कोई और था, पूर्ण करने वाला कोई और था भाई। और पूर्ण करने वाला कौन था भाई? जलहण भाई, जलहण। और जलहण कौन है? आपके चंद बरदाई का बेटा है भाई। क्लियर है ना? दो क्वेश्चन। चंद बरदाई का वास्तविक नाम पृथ्वी भट्ट है, चंद बरदाई के बेटे जलहण ने इसको पूरा किया भाई। कल्याण मत करना भाई, कल्याण अलग है भाई, है ना, क्योंकि एक ग्रंथ है जिसमें कश्मीर के इतिहास की जानकारी प्राप्त होती है, जिसका नाम है आपका राज तरंगिणी भाई, राज तरंगिणी। और राज तरंगिणी का जो लेखक है वो आपके हैं कल्हण। ध्यान रखना भाई, कल्हण अलग है और जलहण अलग है भाई। चंद बरदाई कौन था? ये आपके पृथ्वीराज चौहान जो थर्ड, जो दिल्ली का राजा है, का ये एक मंत्री भी था भाई, ये एक सेनापति भी था, ये एक कवि भी था और ये उसका मित्र भी था भाई। यानी कि ये उसके क्या हो गया भाई, समकालीन हो गया, ध्यान रखना। फिलहाल आ जाते हैं वापस, पृथ्वीराज रासो में क्या है, इसका लेखक चंद्रबरदाई है और ये विशेष रूप से चंद्रबरदाई इसका क्या था, मित्र था। इसका वास्तविक नाम पृथ्वी भट्ट है। इस ग्रंथ को कंप्लीट किया था जलहण ने और जलहण चंद्रबरदाई का बेटा है भाई। अब इसमें क्या जानकारी है, इसमें क्या जानकारी है, क्या दे रखा है इसके अंदर, तो अब इसमें देखिएगा क्या जानकारी दे रखी है कि जो आपके पृथ्वीराज रासो है भाई, ये तो तय है कि जीवनी है, जीवनी है तो व्यक्तिगत जीवन है भाई। ऐसे कहा जाता है कि पृथ्वीराज चौहान दिल्ली का पहला चौहान राजा है भाई, है ना। अपन ये कहेंगे निष्कर्ष के आधार पर कि पृथ्वीराज चौहान दिल्ली का पहला चौहान राजा है। हालांकि लोग कहते हैं कि साहब इसके ननिहाल था ये, यहां पर ऐसे कहा जाता है तोमर वंश का शासन था, ठीक है, तोमर वंश के राजाओं का शासन था। नाना के अनंगपाल तोमर इसके नाना थे, संतान नहीं होने के कारण नाना का पूरा प्रशासन इसने ही संभाला था। और पृथ्वीराज चौहान थर्ड का इतिहास में मैं जितना नाम लूँ उतना ही कम है। और मैं तो ये कहूँगा आपको कि पृथ्वीराज चौहान एक ऐसा राजा है जो आपके 25 वर्ष की आयु में वीर गति को प्राप्त हो गया था भाई। लोग कहेंगे जब नाम सुनते हैं कि साहब पृथ्वीराज चौहान बहुत नाम बहुत बड़ा होगा, अरे भाई बड़ा तो है, पृथ्वीराज चौहान थर्ड बड़ा तो है। 11 वर्ष की आयु में राज्याभिषेक हो गया था भाई इसका, 11 वर्ष की आयु में इसका राज्याभिषेक हो गया था, विशेष रूप से ध्यान रखना। और पृथ्वीराज चौहान थर्ड वो है जिसने आपके मोहम्मद गोरी को पराजित किया था। लेकिन ये तो परिस्थितियां कुछ इस प्रकार से हो गई कि उसके व्यक्तिगत, मतलब उसने व्यक्तिगत शत्रुता की और व्यक्तिगत शत्रुता के कारण ये मान लो कि उसके ही साथी ने जो सोमेश्वर उसका सेनापति था वो जाकर के मिल गया किससे, मोहम्मद गोरी से, तब जाकर इसके पराजित हुआ। और संयोगिता जो जयचंद गहड़वाल है, कन्नौज का राजा, उस संयोगिता जयचंद गहड़वाल की जो बेटी है उससे इसने विवाह किया, जिससे वो जो जयचंद गहड़वाल है वो इसका शत्रु हुआ, ठीक है ना, और वो मोहम्मद गोरी से जाकर के मिल गया। तो बस ऐसी ही तो कुछ बातें हैं जो आपको कहां मिलेगी भाई, इस पृथ्वीराज रासो में मिलेगी। यानी कि कहने का मतलब इसमें क्या है, आपके पृथ्वीराज चौहान थर्ड के व्यक्तिगत भाई, व्यक्तिगत जीवन की आपको यदि जानकारी लेनी है ना तो वो इसके अंदर ले लेना भाई, ठीक है ना भाई। तो ये इस ग्रंथ के अंदर दे रखा है भाई, विशेष रूप से आप लोग ध्यान रखना, जो एक आपके रासो साहित्य भाई। आगे बात करते हैं, देखो आगे देखिएगा, हाँ जी, अगला साहित्य आप लोगों को दे रखा है वीसल देव रासो, और वीसल देव रासो का लेखक है नरपति नाल है भाई। इसका लेखक कौन है भाई? नरपति नाल। देखिएगा भाई, अब मैं आपको क्लियर कर दूं कि हमारे लोग वीसल देव से लोग बहुत कम परिचित होंगे भाई, लेकिन मैं ये बोल दूं कि वीसल देव रासो का वास्तविक नाम विग्रह राज चतुर्थ है भाई, विग्रहराज चतुर्थ। और विग्रहराज चतुर्थ के पास एक उपाधि है भाई, और ये है कवि बांधव या फिर कवि बंधु या फिर विद्वानों का आश्रयदाता भाई, विद्वानों का आश्रयदाता। और यही वह विग्रहराज चतुर्थ है जिसने अपने ही नाम से, इसका दूसरा नाम विसल देव, जिसने अपने ही नाम से बीसलपुर कस्बा बसाया था भाई, बीसलपुर कस्बा बसाया भाई। और बीसलपुर कस्बा आपके टोंक में है भाई, ठीक है ना। और यही बीसलपुर कस्बे में आपके बीसलपुर बांध भी बनी हुई है, ध्यान रखना। तो ये विग्रहराज चतुर्थ की ही देन है। और विग्रहराज चतुर्थ का काल चौहानों का स्वर्ण काल मैं कह सकता हूं, विद्वानों का आश्रयदाता है। विग्रहराज चतुर्थ खुद एक विद्वान था, खुद एक लेखक था। इस विग्रहराज चतुर्थ ने खुद ने एक नाटक लिखा था जिसका नाम था हरिकेली। और हरिकेली नाटक किसने लिखा? सोमेश्वर था, सोमेश्वर था जिसने भी ग्रंथ लिखा जो इसका दरबारी कवि था। लेकिन इसी विग्रहराज चतुर्थ के दरबार में रहता था कौन? नरपति नाल है। और इस नरपति लाल ने बीसलदेव या फिर विग्रहराज चतुर्थ के व्यक्तिगत जीवन की जानकारी दी। अभी मैंने आपको बताया था कि दिल्ली का राजा भले ही पृथ्वीराज चौहान थर्ड बनाओ पहला, लेकिन दिल्ली को अपने अधिकार में रहने वाला शख्स कौन था भाई? विग्रहराज चतुर्थ। क्योंकि विग्रहराज चतुर्थ ने ही अनंगपाल तोमर को मजबूर किया था, यही कारण था उसको हराया। और उस उस अनंगपाल तोमर ने अपनी बेटी कपूरी देवी का विवाह इसके भाई सोमेश्वर के साथ किया था, जिसे भविष्य में सोमेश्वर और उस कपूरी देवी से जो संतान उत्पन्न हुई उसको आप पृथ्वीराज चौहान थर्ड के नाम से ही जानते हो। यानी कि कहीं ना कहीं पृथ्वीराज चौहान थर्ड इतिहास में बहुत बड़ा नाम है, तो उसका बैक विग्रहराज चतुर्थ है। और ये सारी जानकारी आपके कौन देता है भाई? नरपति नाल है। मैं तो ये तक कह सकता हूं कि विग्रहराज चतुर्थ को यदि वीसलदेव का नाम दिया है तो किसने नाम दिया है भाई? नरपति नाल है ने नाम दिया है भाई, ध्यान रखिएगा भाई, ठीक है। आगे बात करते हैं। देखो अगला जो साहित्य देखो आप लोगों को जो दे रखा है, जो साहित्य आप लोगों को दे रखा है विशेष रूप से देख लेते हैं क्या स्थिति है। हाँ भाई, हमीर रासो, ठीक है भाई। अगला साहित्य दे रखा है आप लोगों के हमीर रासो भाई।
हमीर रासो भाई, हमीर रासो लेखक इसका जोधराज भी है भाई, और एक सारंगधर भी है भाई। अब विद्यार्थी कंफ्यूज, बोला साहब हम, हमें क्या करना है, कुछ भी कर सकते हो आप। आप बोलोगे साहब कोई ए, ए, दोनों आ गए तो भाई दोनों आ नहीं सकते, आ जाए मा चलो अपन ये भी मान ले आ जाए तो ज्यादा सही हमें क्या करना है भाई, जोधराज। कारण पहले इसने लिखा बाद में इसने लिखा है ना, दो बार लिखा गया इसको, है ना। तो जो हमीर रासो है समझ गए होंगे, ये जो हमीर रासो है ये आपके हमीर देव चौहान की जानकारी दे रहा है भाई, है ना। हालांकि मैं समझ गया आपके कि आपके हमीर राणा हमीर भी है जो सिसोदिया वंश का संस्थापक है, लेकिन वहां अपने को नहीं जाना है, ये अपने को कहां लेकर के जा रहा है भाई, रणथंभौर में लेकर के जा रहा है, ध्यान रखना, क्योंकि इसमें हमीर देव चौहान के व्यक्तिगत जीवन की जानकारी है। कोई 1301 में अलाउद्दीन खिलजी ने जब इस पर आक्रमण किया था तो इसकी पत्नी रंग देवी ने जो जौहर किया था, है ना, वो राजस्थान का पहला जल जौहर या राजस्थान का एकमात्र जल जौहर था जिसकी जानकारी आपको यहां से प्राप्त होती है, वो इसका व्यक्तिगत जीवन हो गया भाई। तो मैं निष्कर्ष निकाल दूं कि चाहे आपके हमीर रासो हो, पृथ्वीराज रासो हो, बीसलदेव रासो हो, तीनों को आप लोग भली भांति तीनों से आप लोग परिचित हो गए होंगे। ठीक है भाई, आगे बात करते हैं, देखो क्या स्थिति है। हाँ जी देखो यहीं देख लेते हैं अब इसको। हाँ जी, पृथ्वीराज रासो में क्या है जान गए, बीसलदेव रासो में क्या है ये भी जान गए, हमीर रासो दोनों को लिखने वाले कौन है ये भी हम जान गए। ठीक है भाई, संगत रासो गिरधर आंसिया, ये संगत रासो संगत सिंह था एक राजा, ठीक है ना, उसके विशेष रूप से उसके इतिहास की हमें जानकारी मिलती है। संगत सिंह, संगत सिंह के इतिहास की हमें जानकारी मिलती है। वेली कृष्ण रुक्मणी वचनिका पृथ्वीराज राठौड़ ने लिखा है भाई, ये वेली कृष्ण रुक्मणी वचनिका बड़ा ही इंपॉर्टेंट ग्रंथ माना जाता है। विशेष रूप से वेली यानी मित्र, कृष्ण यानी कृष्ण, यानी वेली कौन है, राधा, राधा कृष्ण रुक्मणी, यानी कि राधा कृष्ण रुक्मणी तीनों की जानकारी देता है। मैं कौन, पृथ्वीराज राठौड़। भली बात ये आप परिचित हो, डिंगल शैली का आपके राजकुमार है ये, ठीक है ना, और इसने गागरोन दुर्ग में बैठ करके ये ग्रंथ लिखा है भाई, है ना, तो विशेष रूप से आप लोग इसको जान सकते हो भाई। दुर्गों के अंदर भी मैंने आपको विशेष रूप से बताया भाई। अचलदास खींची वचनिका और शिवदास गार्डन, ये आपके विशेष रूप से गागरोन, आपके जो गागरोन गढ़ है ना, उस गागरोन गढ़ के जो खींची राजा है भाई, उन खींची राजाओं की जानकारी हमें विशेष रूप से मिलती है भाई। ये ग्रंथ भी गागरोन गढ़ में बैठ करके लिखा अचलदास खींची री वचनिका, जो आपके शिवदास गार्डन ने लिखा भाई। कानड़ दे प्रबंध भाई, ये देखो क्या होता है, मैं आपको क्लियर करूं।
कि आपके जो ये कानड़ प्रबंध ग्रंथ है भाई, जो पद्मनाभ ने लिखा भाई, ये आपके क्या है, विशेष रूप से जालोर का एक राजा था भाई, जालोर के एक राजा थे और जालोर के उस राजा का नाम था कोई कान्हड़ देव चौहान भाई। इस कान्हड़ देव चौहान की जो शत्रु थी वो दिल्ली के एक राजा से थी, अलाउद्दीन खिलजी। और अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ पर 1311 में आक्रमण किया और कान्हड़ देव चौहान को पराजित किया और इस जालोर का नाम बदल करके इस अलाउद्दीन खिलजी ने जालोर का नाम विशेष रूप से क्या नाम रख दिया था भाई, जलालाबाद रख दिया था भाई, ठीक है ना। तो ये इस प्रकार की जानकारी आपको विशेष रूप से कौन से ग्रंथ से प्राप्त होती है भाई, कान्हड़दे प्रथम। पातड़ और पीथल भाई विशेष रूप से आप लोग परिचित हो भाई, कन्हैयालाल सेठिया चूरू का है भाई। और विशेष रूप से आप लोग परिचित हो कि यहाँ पर जो पीथल है भाई वो तो कौन है भाई, पृथ्वीराज राठौड़ है भाई, जो भी बताया था महाराणा प्रताप के समकालीन है। और जो पाथड़ है वो है आपके महाराणा प्रताप है भाई। इन दोनों की मित्रता को लेकर के कन्हैयालाल सेठिया ने पाथड़ और पीथल ग्रंथ की हमें जानकारी दी भाई। धरती दोरारी लीलटास, लीलटास में विशेष रूप से यहां पर प्रताप का संघर्ष है भाई, जिसमें विशेष रूप से आपने सुना हो वो कविता, अरे घासी रोटी ही जन्म लाड़ो ले भाग्यो, नानो से हमरो चीख पड़्यो राणा रो सोयो दुख जाग्यो। फिर महाराणा प्रताप बोलते हैं कि लड़ियो गण्यो हूं बण्यो मेवाड़ी माट बचावण ने, मैं पाछ नहीं राखी बेरियारो खून बहावण ने। तो वो जो इस प्रकार की पंक्तियां हैं वो आपको लीलटास में मिलेगी। और धरती दोरारी एक वीरता की निशानी के प्रतीक है ये, ठीक है ना। इसी प्रकार आपके रूठी रानी चेतावनी रा चूंगटिया, ये लिखने वाला है कोई आपके केसरी सिंह बारहट, बारहट परिवार के हैं, प्रताप सिंह बारहट, जोरावर सिंह बारहट इनके परिवार के हैं। मेवाड़ का राजा था कोई फतेह सिंह, जो आपके दिल्ली दरबार में भाग लेने के लिए जा रहा था, क्योंकि जाति से चारण है और चारणों का काम होता है यशोगाथा बताना। और जब इन्होंने मेवाड़ की यशोगाथा बताई फतेह सिंह को, कर भाई फतेह सिंह तू उस वंश का है जिस वंश में तेरे जो पूर्वज है वो मर गए, लेकिन उन्होंने अधीनता स्वीकार नहीं की और आप आज ब्रिटिश साम्राज्य के दरबार में उपस्थित होने जा रहे हो, है ना, इस प्रकार की बातें। और जो मारवाड़ की जो रूठी रानी है भाई, उसका भी विशेष रूप से इसके अंदर वर्णन कर दिया। ध्यान रखना भाई, रूठी रानी और चेतावनी रा चूंगटिया, है ना, ये अलग-अलग सोरठों में लिखे गए हैं, जो केसरी सिंह बारहट ने लिखा, जो कि आपके विशेष रूप से भीलवाड़ा के थे भाई। राजस्थानी कहावता मुरलीधर व्यास, राजस्थान की अलग-अलग कहावतें होती है भाई, है ना, राजस्थान की अलग-अलग कहावतें होती है भाई। जिस प्रकार से जैसे हमारे राजस्थान में अलग-अलग जो कहावतें हैं, वो सारी जो कहावतें हैं, है ना, वो आपको कहाँ मिलेगी, यहाँ पर मिलेगी, है ना। विशेष रूप से मुरलीधर व्यास ने लिखा है। राजस्थानी शब्दकोश सीताराम लालस, नैणसीरी ख्यात, देखिएगा भाई विशेष रूप से हाँ भाई, आपके नैणसीरी ख्यात और मारवाड़ परगनारी विगत है ना, क्या स्थिति है, एक बार थोड़ा सा यहां पर क्लियर कर देते हैं भाई। देखो ये आपके विशेष रूप से जब भी कोई नाम आता है ना ख्यात साहित्य भाई, ख्यात साहित्य, आप विशेष रूप से ध्यान रखना, ये सब आपके क्या होती है भाई, वंशावलियां होती है भाई। और ये होती है चारण एवं भाटों द्वारा लिखित ग्रंथ होते हैं भाई, चारण और भाटों द्वारा विशेष रूप से लिखित ग्रंथ होते हैं भाई। फिर मैं यहां पर यदि इंपॉर्टेंट सी बात कर दूं तो आपके जैसे एक तो हो गया कौन, नैणसीरी ख्यात भाई, नैणसीरी ख्यात भाई। एक आपके हो गया दयाल दास री ख्यात। और वैसे तो मैंने बहुत सारे ग्रंथ है ना आपके इतिहास के साथ जो व्यक्तित्व पढ़ा है ना, उनके अंदर मैंने आपको बता दिया विशेष रूप से। बाकी दास री ख्यात, ठीक है ना, दयाल दास री ख्यात, बाकी दास री ख्यात। एक है आपके मुंडियार री ख्यात भाई। इनके जो लेखक है वो विशेष रूप से हमें इतना याद करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि नैणसीरी जो ख्यात है वो लिखेगा कौन, मुहणोत नैणसी भाई, जो आपके जसवंत सिंह के दरबार में था, जो मैंने आपको जसवंत सिंह पढ़ाया उसके अंदर मैंने अलग से और दे दिया है। और यहां पर इसका जो सेकंड जो ग्रंथ था वो आपके मारवाड़ परगना री विगत है, जो एक राजस्थान में पहली बार जनगणना का आधार माना जाता है भाई। दयाल दास री ख्यात, इसका लेखक आपके दयाल दास है। बाकी दास री ख्यात, इसका लेखक आपके बाकी दास है भाई। मुंडियार री ख्यात, इसका लेखक आपके मुंडियार है। अब प्रश्न ये उठता है भाई, जिस प्रकार से इसमें आपके बीकानेर की जानकारी है भाई, समझिएगा आप लोग, फिर एक साथ स्क्रीनशॉट लेना भाई। जिस प्रकार से इसमें भी आपकी क्या है, बीकानेर की जानकारी है, जिस प्रकार से आपके यहां पर जोधपुर की जानकारी है भाई, ठीक है ना भाई, जिस प्रकार से यहां पर आपके मारवाड़ की कला संस्कृति है भाई, अब हमारे लोग ये कहते हैं कि जब राठौड़ों के मैं शासन की बात करता हूं तो राठौड़ पहले आए जोधपुर में भाई, फिर गए कहां पर? बीकानेर। तो अब यहां पर जोधपुर और बीकानेर के राठौड़ों की तो जानकारी मिल गई, लेकिन आपको पता होना चाहिए राठौड़ों में जोधपुर में तो राव जोधा से आते हैं भाई, लेकिन इनसे पहले कोई राव सिंहा भी तो था जो आदि पुरुष है, तो वो कंप्लीट होगी ना जिसके अंदर ये राव सिंहा से जानकारी मिलेगी। तो जहां आपके राव सिंहा से जानकारी मिल रही है वो आपके मुंडियारी ख्यात है भाई। यही कारण है आप इसको राठौड़ों री ख्यात के नाम से भी जानते हो। यानी कि यदि आप लोगों से पूछ ले कि राठौड़ों री ख्यात कौन सी है तो आप विशेष रूप से इसको मुंडियारी ख्यात के नाम से भी जानते हो। तो ये मैंने आपको इंपॉर्टेंट से राजस्थान के जो साहित्य हैं, साहित्य राजस्थानी भाषा के, उनकी बात करी और एक हिंट दे दिया है। जैसे हमारे रूप से मैंने आपको कभी पढ़ाया हो हल्दी घाटी युद्ध, तो उसके अंदर आपके खुमान रासो दे रखा है भाई। खुमान रासो का लेखक आपके दौलत विजय है, जिसे आप लोग विशेष रूप से दलपत विजय के नाम से भी जानते हो भाई। इस प्रकार से ये स्थिति आपके सामने निकल करके आती है भाई, ठीक है। अब ये आपने ये सारे राजस्थानी भाषा के साहित्य की बात की है। अब देखो विशेष रूप से अब अपन बात कर लेते हैं संस्कृत <clears throat> भाषाओं की साहित्य की बात कर लेते हैं भाई। हालांकि पृथ्वीराज रासो में जो आपने पढ़ा है वो व्यक्तिगत जीवन है, लेकिन कहीं ना कहीं जयानक भी पृथ्वीराज के बारे में लिखता है, लेकिन यह संस्कृत भाषा में लिखता है भाई। और ये पता है क्या लिखा कि पृथ्वीराज चौहान और तुर्कों के मध्य कुल 21 युद्ध हुए भाई। कितने हुए? 21। और 18 युद्धों में जो विजेता है भाई, 18 युद्धों में जो विजेता है वो कौन है भाई आपके? पृथ्वीराज चौहान थर्ड है। यानी कि आपसे ये पूछ लेना कि तुर्कों और पृथ्वीराज चौहान थर्ड के मध्य 21 युद्ध हुए, उन 21 में से 18 युद्धों का जो विजेता है वो कौन है? पृथ्वीराज चौहान थर्ड है। और पृथ्वीराज चौहान थर्ड को ही इस जयानक ने एक उपाधि दी थी भाई, और वो उपाधि थी क्या? दल पुंगल। और दल पुंगल का मतलब होता है एक प्रकार का विश्व विजेता। ये इसी साहित्य के अंदर दे रखा है भाई। अब देखो आप लोग देखिएगा इंपॉर्टेंट हमीर महाकाव्य भाई। हमीर महाकाव्य आपके नयचंद सूरी है, और ये विशेष रूप से आपके वही रणथंभौर के, रणथंभौर का जो हमीर है उसकी विशेष रूप से इसमें जानकारी मिलेगी भाई। वो राजस्थानी भाषा का है और ये संस्कृत भाषा का है। लेकिन यदि आपने हमीर मदमदन बोल दिया ना जयचंद सूरी का, ठीक है ना, तो ये आपके राणा हमीर की जानकारी मिलेगी, इसके अंदर ध्यान रखना, राणा हमीर की जानकारी मिलेगी, विशेष रूप से ध्यान रखना। और इसमें जो राणा हमीर है इसको विशेष रूप से एक उपाधि दे दी इसी ग्रंथ के अंदर, और जिसका नाम है विषम घाटी पंचानन भाई। हालांकि विषम घाटी जो पंचानन है, है ना, वो इसकी जानकारी यहां भी मिलेगी। और एक जानकारी मिलेगी आपको विशेष रूप से कहां पर, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति लेख में भाई, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति लेख में भी विषम घाटी पंचानन का है और हमीर मदमर्दन में भी क्या का है, विषम घाटी पंचानन का है, ध्यान रखना भाई। ठीक है भाई, क्लियर है ना। इसी प्रकार यदि हम आगे बात करें कि आपके जो कुवलय माला ग्रंथ है जो आपके उद्योतन सूरी ने लिखा, जैन ये सब सूर्य सूर्य सूरी जैन है भाई, सब ध्यान रखना ही। ये आपके वत्स राज था कोई गुजर प्रतिहार राजा, यानी कि इसके अंदर विशेष रूप से आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट ले लो भाई। हाँ भाई, हाँ भाई, उद्योतन जो सूरी है वो आपके गुजर प्रतिहार राजा वत्सराज, वत्सराज के समकालीन था भाई। गुजर प्रतिहार राजा वत्सराज के समकालीन था। और दूसरी बात, ये आपके जालोर दुर्ग में बैठकर लिखा गया ग्रंथ है भाई। ये आपके जालोर दुर्ग में बैठकर लिखा गया ग्रंथ है ये, और वत्सराज के समय में लिखा गया, ये विशेष रूप से ध्यान रखना भाई। ये जो सूर्यमल मिश्रण है, ठीक है ना, ये आपके वर्तमान में राजस्थान का राजकवि है भाई। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को इसने अपनी आंखों से देखा था भाई, और इसने लिखा था वंश भास्कर, है ना, बूंदी का वर्णन है, छंद मयूख, और इसके अलावा और भी इसके ग्रंथ हैं, जैसे आपके वीर सतसई भाई, वीर सतसई, वीर सतसई, ठीक है ना, वीर सतसई, और एक लिखा था इसने सती रासो भाई, वंश भास्कर, वीर सतसई, सती रासो और छंद मयूख एक ही है ये, सूर्यमल मिश्र ने लिखा, हाड़ौती का श्रेष्ठ कवि माना जाता है भाई। नृत्य रत्न कोश राणा कुंभा, अपने जो संगीत गुरु था सारंगधर व्यास, उसकी सहायता से लिखा है भाई इसने, है ना, विशेष रूप से ध्यान रखना भाई। हाँ भाई, भाषा भूषण जसवंत सिंह ने लिखा है भाई, है ना, भाषा भूषण जसवंत सिंह ने लिखा है, ठीक है। एकलिंग महात्म्य में कान्हा जी व्यास, ये आपके जो राणा कुंभा है भाई, राणा कुंभा का ये आपके साहित्यिक गुरु है भाई, और राणा कुंभा का साहित्य में विशेष रूप से सहायक है ये ललित विग्रहराज, कवि सोमदेव, ठीक है ना, कवि सोमदेव। और कवि जो सोमदेव है ये आपके विग्रहराज जो चतुर्थ था भाई, विग्रहराज चतुर्थ आपके चौहान राजा है भाई, अभी जो मैंने जानकारी दी थी है ना, विग्रहराज चतुर्थ का ये राजकवि है भाई। ये खुद विग्रह जो राज है इसने खुद ने एक ग्रंथ लिखा था भाई, और ग्रंथ क्या है, ये एक नाटक है भाई, और जिसका नाम है हरिकेली, ठीक है। ये आज भी हरिकेली नाटक ढाई दिन के झोपड़े में इसकी कुछ पंक्तियां उत्कीर्ण हैं। और ज्यादा दूर मत जाओ, इंग्लैंड जाओ आप, क्योंकि इंग्लैंड में राजा राममोहन राय का स्मारक बना हुआ है, और वहीं राजा राममोहन राय के स्मारक पर आपके हरकेली नाटक की पंक्तियां भी हैं, क्योंकि हरकेली नाटक को लिखने वाला कौन है, विग्रहराज। विग्रहराज का दरबारी कौन है, ये आपके सोमदेव। और आपको पता है विग्रहराज को बीसल देव भी कहा जाता है, मैंने बताया था भी आपको। और वो बीसल देव के नाम से बीसल देव रासो नरपति नाल ने लिखा, यानी कि नरपति नाल सोमदेव है ना, दोनों के दोनों किसके समकालीन है भाई, विग्रहराज चतुर्थ के समकालीन है, क्योंकि ये विद्वानों का क्या है, आश्रयदाता है, कवियों का बांधता है, इसलिए इसको हमने क्या नाम दिया है भाई, कवि बांधव का नाम दिया। मैं इनमें मैं मुख्य रूप से वही साहित्य ले रहा हूं जो साहित्य आपने राजस्थान के व्यक्तित्व के साथ नहीं पढ़े, क्योंकि जो साहित्य आपने राजस्थान के व्यक्तित्व के साथ पढ़े ना भाई, वह साहित्य भी तो आप लोगों के काम आएंगे ना, तो वो भी आपको विशेष रूप से पढ़ना है। तो ये स्थिति आप लोगों की निकल रही है। अब देखो विशेष रूप से हम बात करते हैं फारसी साहित्य भाई, फारसी साहित्य की बात करते हैं, उसका भी मैं एक आपको तरीका बताऊंगा, लेकिन पहले इसमें हम अपन देख लेते हैं। चचनामा अली अहमद ने लिखा, दिल्ली सल्तनत की जानकारी मिलेगी इसके अंदर, ध्यान रखना, दिल्ली सल्तनत की है ना। मुंतखाब उल फुतूह है, है ना, अमीर खुसरो ने लिखा। खजाइन उल फुतूह है भाई, है ना, अमीर खुसरो ने लिखा। ये जो अमीर खुसरो है ये मुख्य रूप से ये आपके दिल्ली का काजी भी था भाई, ये एक संगीतज्ञ भी था भाई, है ना, ये एक सूफी संत भी था भाई, ये एक लेखक भी था भाई, और ये आपके अलाउद्दीन खिलजी के समकालीन था मुख्य रूप से। चित्तौड़ युद्ध 1303 को इसने अपनी आंखों से देखा और फिर लिखा, ध्यान रखना भाई। तुजुक ए बाबरी तुर्की में लिखा है भाई, जो मैंने आपको कभी राणा सांगा के बारे में जानकारी दी हो तब मैंने आप लोगों को बताया हो कि ये तुर्की में है भाई, लेकिन यदि इसका फारसी, इसका जो आपके विशेष रूप से फारसी भाषा अनुवाद है वो ग्रंथ कहलाता है तुजुक ए बाबरी भाई, तुजुक ए बाबरी ये कहलाता है, ध्यान रखना भाई, फारसी अनुवाद कहलाता है तुजुक ए बाबरी, तो ये विशेष रूप से कहलाता है, ध्यान रखना भाई, है ना। और इसके अंदर विशेष रूप से आपके खानवा 1527 युद्ध की आपको क्या मिलेगी, विशेष रूप से जानकारी मिल जाएगी, ध्यान रखना। खानवा युद्ध 1527 के युद्ध की आपको जानकारी मिलेगी यहीं से भाई। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ने लिखा, अकबरनामा आईन अकबरी अबुल फजल ने लिखा, तुजुक ए जहांगीरी जहांगीर, ठीक है ना। इनको एक बार मैं ले लेता हूं बिल्कुल अपने हिसाब से, ठीक है भाई। देखो ध्यान दो, देखिए समझना भाई, मुगल वंश की राजकीय राजकीय जो भाषा थी भाई वो थी भाई फारसी भाई, ध्यान रखना, क्लियर है। और ये भी ध्यान रखिएगा, हिंदी को प्रोत्साहन देने वाला देने वाला फर्स्ट मुगल राजा कौन था भाई? तो राइट आंसर आपके अकबर है भाई, क्लियर है। ये भी ध्यान रखना, उर्दू को राजकीय संरक्षण देने वाला, तो ये आप ध्यान रखो फर्रुख सियर भाई, जिसने पहली बार अंग्रेजों को करमुक्त व्यापार का अधिकार दिया था भाई। ये तीनों चीजें आप ध्यान रखो भाई, है ना। अगर आपको फारसी भाषा क्लियर करनी है तो फर्रुख सियर का नाम ध्यान रखो, उर्दू को संरक्षण दिया है, अकबर का ध्यान रखो, ठीक है ना, आपके हिंदी को संरक्षण दिया है, और इनके मैक्सिमम साहित्य मिलेंगे फारसी भाषा में, ठीक है। और आपके विशेष रूप से मैं ध्यान रखूं कि यदि आपसे ये पूछ लेना कि साहित्यों का, कौन से साहित्यों का, फारसी, फारसी साहित्यों का स्वर्णकाल, फारसी साहित्यों का स्वर्णकाल अकबर का काल कहलाएगा, ध्यान रखना। फारसी भाषाओं का स्व-, स्वर्णकाल अकबर का काल कहलाएगा। एक बार इसको आप देख लो अच्छी तरह, क्या समझाया मैंने, क्या स्थिति है, एक बार आप इसको देखो। हाँ जी, अब देखते हैं, देखो इनके साहित्य की बात देखते हैं। देखो देखो अब हमारे लोगों को पता है, मैंने पहले भी बताया था, जैसे ये मुगल वंश है भाई, है ना, जैसे आपके बाबर है 1526 से 30 है भाई, हुमायूं है भाई 1530 से 40 है भाई, फिर 1555 से 1556 है भाई। 15 वर्ष का इसके अंतराल है भाई। क्यों है वो हमारे लोगों को पता रखा है, है ना, क्योंकि बीच में सूरवंश आ गया था भाई, है ना, क्योंकि यहाँ का सूरवंश का जो संस्थापक था भाई वो था आपके शेर शाह सूरी था भाई, जिसने आपके 1540 से पचपन पैंतालीस तक शासन किया। उसके बाद इसके बेटे पोतों ने शासन किया भाई, ठीक है ना। फिर इसके बाद अकबर है भाई 1556 से 1605 भाई। फिर जहांगीर है भाई 1605 से 1627 भाई। फिर शाहजहां है भाई 1628 से 1658 भाई। फिर औरंगजेब है भाई 1658 से 1707। अब आपको पता है, मैं फिर बता रहा हूं, ध्यान रखना, यदि आप लोगों के नामा लग रहा है ना, नामा, तो ये आपके फारसी भाषा के साहित्य, ध्यान रखना। तुजुक लग रहा है ना, तुजुक, तो ये आपके तुर्की है भाई, ध्यान रखना भाई, है ना। ये विशेष रूप से आप लोग इसको ध्यान रखो भाई। अब जैसे बाबर है भाई, तुजुक ए बाबरी है भाई, लेखक कौन है भाई? बाबर है भाई, है ना। लेकिन इसका फारसी में अनुवाद, फारसी में अनुवाद किसके समय? अकबर के समय। और अकबर के समय इसका अनुवाद हो गया तो ये आपके क्या बन गया भाई? बाबर नामा बन गया भाई। और विशेष रूप से इसके सामने आप जो पढ़ते हो वो पढ़ते हो कौन? राणा सांगा पढ़ते हो, ध्यान रखना भाई, ठीक है। हुमायूं, हुमायूं से रिलेटेड हुमायूं नामा भाई, हुमायूं नामा। और जो लेखक है भाई वो है आपके गुल बदन बेगम, जो कि आपके हुमायूं की क्या है? बहन है भाई, ध्यान रखना। और यहां पर जो आप पढ़ते हो है ना, यहां पर विशेष रूप से देखो ध्यान रखना, रानी कर्मावती का जौहर भाई, कि रानी कर्मावती ने जो राखी बेच करके सहायता मांगी थी कोई 1534 में, लेकिन ये लेट गया था भाई, वो जानकारी आपको यहां से मिलेगी, ध्यान रखना, ठीक है। अकबर की बात करेंगे भाई, अकबर का तो साहित्यिक स्वर्ण काल है भाई, और अकबर की यदि आप बात करते हो तो इसके सामने विशेष रूप से अकबरनामा लिखा गया भाई, अकबरनामा भाई। और इस अकबरनामा के विशेष रूप से तीन भाग थे भाई, तीन भाग। एक तो है आपके अकबरनामा फर्स्ट भाई, एक है आपके अकबर नामा सेकंड भाई। अब अकबर नामा थर्ड नहीं बताओगे, अब आप बताओगे आइन ए अकबरी भाई, आइन अकबरी, क्लियर है ना। ये आइन अकबरी एक प्रकार का आपके राजस्व पत्र है भाई, क्लियर है ना। और दूसरी बड़ी बात, इन तीनों भागों का जो लेखक है भाई वो है आपके अबुल फजल भाई, अबुल फजल। तीनों का जो लेखक है वो कौन है भाई? अबुल फजल है भाई। लेकिन प्रश्न यहां पर यह निकल गया कि आपके जो आइन अकबरी है इसको लिखता लिखता ही मर गया, ही मार दिया गया इसको। तो इसका मतलब ये हो गया इसको कंप्लीट किया इसके भाई फैजी द्वारा, यानी कि ध्यान रखना इसका पूर्ण कार्य, इसका पूर्ण कार्य फैजी द्वारा भाई, ध्यान रखना इसका पूर्ण कार्य फैजी के द्वारा किया गया, विशेष रूप से आप ये ध्यान रखना भाई, है ना। और इसी प्रकार यहां पर आ जाते हैं भाई जहांगीर, जहांगीर का जो ग्रंथ है भाई वो है जहांगीर नामा भाई। ये इसका जो जहांगीर नामा है इसका जो लेखक है वो खुद जहांगीर है, ध्यान रखना। इसमें जहांगीर के व्यक्तिगत जीवन की जानकारी मिलेगी, विशेष रूप से नूरजहां का व्यक्तिगत जीवन, वो सारी जानकारियां मिलती है। और यहां पर अकबरनामा में अकबर का व्यक्तिगत जीवन, राजपूताना से वैवाहिक संबंध, है ना, महाराणा प्रताप का संघर्ष, ये जानकारी यहां मिलेगी। और जहांगीर ने किस प्रकार से अमर सिंह को अपने अधीन किया, अमर सिंह मेवाड़ का पहला राजा था जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार की हो भाई। तो इस प्रकार से ये मुगल वंश की एक पूरी मैंने आप लोगों को जानकारी दे दी है इन राजाओं के आधार पर, इन साहित्यों के आधार पर भाई। एक बार आप इसको देख लो या उतार लो, स्क्रीनशॉट कर लो, जो भी है देख लो एक बार इसको आप। हाँ जी भाई, ठीक है, आगे बात करते हैं। अब देखते हैं आपके इसमें क्या दे रखा है। देखो ये सब मैंने आपको बता दिया भाई। अब यहां पर दो स्पेशल साहित्य हैं, एक तो आपके तारीख है राजस्थान और एक है वाकिया ए राजपूताना। तारीख राजस्थान को कालीराम कायस्थ ने लिखा, ठीक है, और बाकिया ए राजपुताना को मुंशी ज्वाला सहाय ने लिखा भाई। तो इस प्रकार से ये आपके राजस्थान के साहित्य की मैंने जानकारी दी है। लेकिन इसके अलावा क्या हमारे और कोई साहित्य भी इंपॉर्टेंट निकलते हैं क्या भाई? बिल्कुल निकल सकते हैं, क्योंकि राजस्थानी भाषा के साहित्य पढ़े, संस्कृत भाषा के साहित्य पढ़े, ठीक है, फारसी भाषा के साहित्य पढ़े, क्या इसके अलावा और कोई साहित्य भी है? बिल्कुल आपके दो चार साहित्य हैं जो शायद आपको मैंने जब व्यक्तित्व पढ़ाए, इतिहास पढ़ाए, तो उनके सामने वो साहित्य निकल करके आ जाते हैं भाई। बोल कैसे? देखते हैं एक बार, देखो क्या स्थिति है। यहां नाम के आधार पर चलेंगे भाई, साहित्य के आधार पर। एक तो आता है आपके कोई पी टेसिटोरी भाई, ठीक है ना, पी टेसिटोरी। एक है आपके जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन भाई, एक है आपके कर्नल जेम्स टोड, ठीक, एक है आपके रानी लक्ष्मी चूड़ावत भाई, एक है आपके आनंद कुमार स्वामी भाई, आनंद कुमार स्वामी। एक है आपके, अभी विशेष रूप से हमने बात की थी, ठीक है ना, जैसे आपके कन्हैया लाल सेठिया भाई, ध्यान देना भाई। इनमें से पूरा जो आपके राजस्थान का इतिहास है ना भाई, वो आपके इस पर टिका हुआ है भाई। क्लियर है ना? क्योंकि इसने राजस्थान शब्द की जानकारी दी, स्टार्टिंग में ही बताया था, पुरानी क्लासों को देखो, उसमें विशेष रूप से बता रखा है कि द इसने ग्रंथ लिखे the annals antiquity history of Rajasthan, the central western, है ना, the central western history of Rajasthan. ये इस प्रकार की कुछ बातें हैं जो कर्नल जेम्स टोड ने दी और राजस्थान शब्द की जानकारी दी। यानी कि ये तो आपके राजस्थान के इतिहास का जनक हो गया भाई, जो हमारे लोगों को विशेष रूप से पता है भाई। पी टेसिटोरी, ठीक है ना, पी टेसिटोरी वह शख्स है जिसने सर्वप्रथम सर्वप्रथम कालीबंगा सभ्यता की जानकारी दी भाई। <coughs> मतलब खोजा नहीं, खोजा तो आपके अमलानंद घोष है भाई, जानकारी दी। इसके कई ग्रंथ है भाई, और इसका एक ग्रंथ है the civilisation, the civilisation of Rajasthan भाई। द सिविलाइजेशन ऑफ राजस्थान में कई ग्रंथ है, लेकिन इसमें सभ्यताओं की जो जानकारी दी वो इसमें ही दी भाई। जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन, इसने जो ग्रंथ लिखा भाई, इसने दी आपके भाषा की जानकारी भाई। और कौन सी भाषा की जानकारी दी भाई? राजस्थानी भाषा की जानकारी दी, है ना, क्योंकि इसने ग्रंथ लिखा था भाई द लिंग्विस्टिक, लैंग्वेज से बनाया भाई, the linguistic survey of India भाई, the linguistic survey of India में इसने जानकारी दी भाई। कर्नल जेम्स टोड तो आप जानती हैं, the annals antiquity history of Rajasthan भाई, the annals antiquity history of Rajasthan. इसने एक ग्रंथ लिखा था भाई मजली रात, मजली रात, है ना, राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित है ये, है ना, रानी लक्ष्मी चूड़ावत। आनंद कुमार स्वामी, ये आपके, इसने ग्रंथ लिखा था राजपूत पेंटिंग भाई, राजपूत पेंटिंग। और मैं आपको जानकारी दे दूं, ये आपके राजस्थान का प्रथम आपके वैज्ञानिक चित्रकार है भाई, ये राजस्थान का प्रथम वैज्ञानिक चित्रकार है, विशेष रूप से आप लोग ध्यान रखिएगा भाई। कन्हैयालाल सेठिया चूरू का है भाई, ये कन्हैयालाल सेठिया ये आपके चूरू का है, ये भी आपके राष्ट्रपति पुरस्कार प्राप्त करता है, बड़ा साहित्यकार है, ठीक है। और जब आप कन्हैयालाल सेठिया की बात करते हैं तो इसने तीन ग्रंथ लिखे, धरती दोरारी, पाथड़ और पीथड़ और लीलटास। और विशेष रूप से आपने पढ़ा है अभी कि लीलटास ग्रंथ में तो इसने महाराणा प्रताप के द्वारा किए गए जो संघर्ष है ना जंगलों में, वो जंगलों में उस संघर्ष की जानकारी हमें विशेष रूप से यहाँ पर प्राप्त होती है। तो ये कुछ विशेष रूप से आधुनिक आपके साहित्यकार थे। इसके अलावा और भी कुछ साहित्य बसते हैं, तो देखिए विशेष रूप से कुछ साहित्यों की मैं और बात कर लेता हूं, ठीक है, देखिएगा आप लोग। जैसे आपके एक साहित्य निकल करके आता है, आपने सुना होगा अमर काव्य वंशावली भाई, है ना, केवली सतसई भाई, सतसई, सतसई तो लिखा किसने? बिहारी ने भाई, जिसको मिलाकर के लोग बोलते हैं बिहारी सतसई। और जो बिहारी सतसई है, ठीक है ना, जिसको बिहारी सतसई कहा जाता है, वो आपके जयसिंह प्रथम का दरबारी था भाई। जयसिंह प्रथम का दरबारी था, जिसने 1614 से सोलह तक शासन किया था भाई इसने। और इस बिहारी ने इतना अच्छा ग्रंथ लिखा है कि राजा की जब भी इच्छा होती थी ना इस ग्रंथ को सुनने की तो हर एक लाइन पर इसको सोने की मोहर देता था ये, है ना। तो ये मैंने इसलिए बताया कि आप लोग कंफ्यूज नहीं हो जाओ कि वीर सतसई बता दो इसको, तो वीर सतसई है ना वो अलग है भाई। वीर सतसई की आप बात करते हो तो वीर सतसई को आपको पता है, जो आपके वर्तमान में राजस्थान के राजकवि है, उसका नाम है सूर्यमल मिश्रण, ये इन्होंने लिखा है भाई, ठीक है भाई। और ये इनका संबंध विशेष रूप से आपके हाड़ौती से है, ये हाड़ौती के श्रेष्ठ कवि माने जाते हैं। अमर काव्य वंशावली ये आप जानती हो, हल्दी घाटी युद्ध के अंतर्गत मैंने आपको बताया, इसलिए मैंने कहा ना कि आपके जो मैक्सिमम साहित्य है ना वो आपके इतिहास के जो व्यक्तित्व है उनके साथ कवर हो गए। ये केवल मैं वही साहित्य निकाल रहा हूं जो इंपॉर्टेंट साहित्य है, है ना, जो व्यक्तित्व के आधार पर निकाले जाते हैं ना, तो उसी के अपन विशेष रूप से बात कर रहे हैं भाई, है ना। तो ये आपके जो अमर काव्य वंशावली है, ये अमर काव्य वंशावली का जो लेखक है आपके विशेष रूप से रण छोड़ भट्ट है भाई, जो आपके राज सिंह जो मेवाड़ का राजा था सोलह सौ बावन से लेकर के सोलह सौ अस्सी तक जिसने शासन किया, उसकी विशेष रूप से हमें जानकारी देता है ये अमर काव्य वंशावली। और मैं तो ये तक कहूंगा कि ये वो रणछोड़ भट्ट वही है जिसने हल्दीघाटी युद्ध के बारे में ये कहा कि इंसान तो बाद में लड़े, पहले तो हाथी लड़े, क्योंकि इस युद्ध को यदि विशेष रूप से हाथियों के युद्ध का नाम दिया है ना, तो विशेष रूप से आपके इस रणछोड़ भट्ट ने ही नाम दिए हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आपके जानकारी निकलती है। इसी प्रकार यदि हम देखो और साहित्यों की बात कर लेते हैं, क्योंकि कारण शैली क्या है वो तो मैंने आपको बता ही दिया है, लेकिन आप इनको बांट देना कि कुछ तो मेवाड़ के साहित्य होंगे, कुछ मारवाड़ के साहित्य होंगे और कुछ आपके ढूंढाड़ के साहित्य होंगे। साहित्य अनंत है, हमारे विद्यार्थियों के पास फिर कंफ्यूज है कि साहब साहित्य अनंत है तो हमें क्या पढ़ना है। आप लोग विशेष रूप से उस साहित्य को मत छोड़ना जो आपके syllabus का नाम का राजा है भाई, उस साहित्य को आप लोग विशेष पकड़ करके पढ़ना। जैसे यदि मैं मेवाड़ की बात करूं तो मेवाड़ के अंदर विशेष रूप से आपके तीन राजाओं के नाम दे रखे हैं। एक तो आपके दे रखा है कोई राणा कुंभा का नाम, क्लियर है ना। साहित्य का स्वर्ण काल है राणा कुंभा का, बहुत साहित्य लिखे, खुद राणा कुंभा ने लिखे, समकालीन दरबारी लिखे, पूरे साहित्य आपके यहीं निकल जाएंगे भाई, इसको ढंग से पढ़ लेना, क्योंकि ये जो कुंभा के समय जो भी साहित्य लिखे गए, संगीत मीमांसा, संगीत रासो, संगीत राज, राज रत्नाकर, है ना, एक लिंग, है ना, ये सारे ग्रंथ मैंने आपको विशेष रूप से राणा कुंभा के टॉपिक के अंदर करा रखे हैं भाई, है ना, ध्यान रखना भाई। और एक आपके यहां पर आ जाता है राणा सांगा भाई, वो बाबर वाला मैटर यहां निकलता है, और एक आपके आ जाता है प्रताप भाई। ये तीनों से रिलेटेड जो भी साहित्य है ना वो तो आपको स्पेशल पढ़ना है भाई, ध्यान रखना, ठीक है भाई। बाकी जो एक्स्ट्रा बता दिए वो तो एक्स्ट्रा है ही। इसी प्रकार आप मालदेव की बात करते हो तो मालदेव के अंदर आप मारवाड़ की बात करते हो तो मालदेव आएगा, मालदेव से पहले राव जोधा था, ठीक, और इसके बाद आपके जसवंत सिंह था भाई। जसवंत सिंह ने खुद ने कौन सा ग्रंथ लिखा, भाषा भूषण।
समकालीन इसका जो कवि है वो कौन था आपके? मुणत नैणसी। वो सारी जानकारी आपको दी है। आप जब ढूंढाड़ की बात करते हो तो ढूंढाड़ में स्पेशल जो आपके दे रखा है वो क्या दे रखा है? एक तो आमेर के अंदर आपके दे रखा है मानसिंह प्रथम भाई, मानसिंह प्रथम की जानकारी दी, और एक आपके दे रखा है यहाँ पर जयसिंह द्वितीय भाई, ये जानकारी दे रखी है। इसी प्रकार ज्यादा से ज्यादा आपके यदि मैं बीकानेर की बात करता हूं तो बीकानेर के अंदर आपके क्या दे रखा है? गंगा सिंह का नाम दे रखा है भाई, आधुनिक राजा। अब आप खुद बताओ, आप लोगों ने ये सारे ग्रंथ पढ़े, ये सारे ग्रंथ पढ़े, लेकिन ये है इन ग्रंथों के, इन सारे राजाओं के नाम से आपको सारे ग्रंथ कंसेप्ट सारे क्लियर कर लेने भाई, ठीक है। तो ये आपके भाषा और जो साहित्य है उसका ये टॉपिक आपके कंप्लीट है। इसके आगे की नेक्स्ट नया टॉपिक लेकर के बात करेंगे नई क्लास के अंदर।